मैं नितिन कुमार जांगड़े आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel DG for Tech पे। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कर लीजिए। मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। आज मैं आपको 275 नंबर का TECH NEWS बताऊंगा, तो चलिए हम अपना न्यूज़ शुरू करते हैं। Honor Watch GS Pro ये लॉन्च होने वाला है इंडिया पे 8 अक्टूबर को, और साथ ही साथ ऑनर का टी डब्ल्यू एस ईयरबड भी लॉन्च हो सकता है। अब बात करते हैं Honor Watch GS Pro की प्राइसिंग की। लीक प्राइस के अकॉर्डिंग इसकी प्राइस हो सकती है इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये। वन प्लस का कल के डेट पे यानी कि अक्टूबर फर्स्ट पे कोई वी आर वाला एक गैजेट लॉन्च हो सकता है, समथिंग we are वाला क्या बोलना चाहिए गुडीज हो सकता है। अब देखते हैं कि क्या वन प्लस हमें प्रेजेंट करता है। वीवो का एक्स फिफ्टी ई वाला फाइव जी फोन इस, लॉन्च हो चुका है। स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी प्रोसेसर है इस पे, आठ जी बी की रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज है, सिक्स पॉइंट फोर फोर इंच का एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, थर्टी थ्री वॉट की फास्ट चार्जिंग है, चार हज़ार तीन सौ पचास एम एच की बैटरी है, फोर्टी एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर है। Xiaomi का दो Redmi प्रोडक्ट के अंतर्गत ऑडियो प्रोडक्ट लॉन्च हो सकता है अक्टूबर सेवेंथ को, टीज आ चुका है। अब ये दो जो प्रोडक्ट होगा जाहिर सी बात है एक टी डब्ल्यू एस हो सकता है और एक नेक बैंड ब्लूटूथ ईयरफोन हो सकता है। वायर वाला तो लॉन्च करेंगे नहीं ये सब ब्रांड्स आज की डेट पे। रेडमी फ़ोन का जो दो ऐसा नया मॉडल का लीक सामने आया है, एक में आपको मिल सकता है नया लॉन्च हुआ स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी, ये एक फाइव जी प्रोसेसर है, डुअल बैंड फाइव जी है, यानी कि एम एम वेव टेक्नोलॉजी भी है और सब वेव, सब सिक्स गीगाहर्ट्ज टेक्नोलॉजी भी सपोर्ट करता है। दूसरा एक फ्लैगशिप स्पॉट हुआ है स्नैपड्रैगन का 865 प्रोसेसर के साथ पे। तो अब बात करते हैं जो पहला वाला जो फोन है सेवन फिफ्टी जी, ये स्ट्रॉन्ग लीक के अकॉर्डिंग ये हो सकता है REDMI_NOTE10 का फाइव जी वाला वेरिएंट, और इसका ग्लोबल वेरिएंट का नाम हो सकता है Mi ten T Lite five G। अब बात करते हैं स्नैपड्रैगन का 865 वाले प्रोसेसर का, तो ये यहाँ पर आ सकता है रेडमी का के थर्टी प्रो के नाम से बनके इंडिया पे, और ग्लोबल मार्केट पे ये जा सकता है Mi ten T five G के नाम से। माइक्रोसॉफ्ट का जो ट्रांसलेटर ऐप है या बोला जाए टूल है या वेबसाइट है, इस पे अब आपको 12 इंडियन लैंग्वेजेस का सपोर्ट आ चुका है। फॉर एग्जांपल असामी, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, मलयालम, मराठी, उड़िया, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, उर्दू।
गूगल मैसेज जो है, यानी कि गूगल के एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म पे जो स्टॉक एंड्रॉयड फ़ोन मिलता है, उसमें जो गूगल का ऑफिशियल मैसेजिंग ऐप मिलता है, इसमें आपको अब कैटेगराइज्ड टाइप का फीचर देखने को मिल सकता है, जैसे कि transaction, OTP, offer, personal message, इस टाइप से। ये फीचर ऑलरेडी हम देख सकते हैं ट्रू कॉलर और वन प्लस के ऑफिशियल ऐप पे, मतलब जो उनके मैसेज ऐप है, एम आई यू आई में भी अवेलेबल है, इमोशन यू आई में भी, सभी जगह कस्टमाइजेशन पे अवेलेबल है। बट यहाँ ऑफिशियल स्टॉक एंड्रॉयड वाले प्लेटफॉर्म पे ये अब पहली बार आएगा। अमेज़फिट नियो का एक रेट्रो स्टाइल वाला, यानी कि old look, black and white display, retro style का मतलब वही है। तो ये वाला एक स्मार्ट वॉच लॉन्च हो चुका है इंडिया पे और इसकी प्राइस रखी गई है ढाई हज़ार रुपये। तो जो कि एक अच्छी बात है, जो फर्स्ट टाइम यूजर्स हैं, जिनको फर्स्ट स्टार्ट करना है, यानी कि इनिशियल स्टार्ट करना है, उनके लिए ये वॉच काफ़ी अच्छी है। ओल्ड पैटर्न डिज़ाइन है, डिजिटल लुक है, तो आपको डायरेक्ट सनरूफ लाइट पे भी देखने पे कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगा, नाइट के लिए भी अच्छा रहेगा। ओप्पो का ए नाइन्टी थ्री वाला जो फ़ोन है ये अक्टूबर सिक्स को लॉन्च होने वाला है। इसमें आपको आठ जी बी की रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज मिलेगा। हीलियो का पी नाइन्टी फाइव वाला प्रोसेसर मिलेगा, seven point four eight M M का अल्ट्रा सिम वाला बॉडी रहेगा, क्वाड रियर कैमरा सेटअप है, रियर पे, फ्रंट पे डुअल सेल्फी पंच होल वाला डिजाइन दिया गया है। रियर पे आपको 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर मिल जाएगा। पी एस फाइव के कुछ गेम्स के प्राइस लीक होके आ चुके हैं। अप्रोक्सीमेशन आप ये समझ सकते हैं कि पी एस फाइव के गेम आपको 5000 के नियर अबाउट अराउंड प्राइसिंग पे मिलेंगे। ओप्पो का स्मार्ट टीवी का भी कुछ लीक्स आना स्टार्ट हो चुका है। इस पे आपको 4K रिजोल्यूशन तो मिलेगा, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल सकता है। क्वांटम डॉट डिस्प्ले टेक्नोलॉजी को यूज किया जाएगा और दो वेरिएंट पे आ सकता है, 55 इंच और 65 इंचेस पे। इस पे पॉपअप सेल्फी कैमरा वाला भी डिजाइन कंज्यूम किया जा सकता है। मतलब काफी हद तक जो हुआवे का टीवी लॉन्च हुआ था कुछ समय पहले, उसी के कॉन्सेप्ट लाइनअप के साथ ये अनवील हो सकता है इंडिया मार्केट पे। गूगल मीट जो ऐप है, या बोला जाए इसकी जो ऐप फैसिलिटी है, अगर आप नए यूज़र हैं, एज अ न्यू यूज़र आप रजिस्टर करते हैं तो आपको 24 आवर का फ्री कॉलिंग दिया जाएगा। और इसमें एक नया फीचर्स भी आया है कि शुरू का 60 मिनट जो है वो कंप्लीट फ्री रहेगा, उसके बाद कुछ प्लान्स है और कंप्लीट आप लाइव स्ट्रीमिंग टाइप का भी कंटेंट इस पे कर सकते हैं। गूगल का क्रोम कास्ट ऑफिशियली लॉन्च होने के पहले ही सेल पे आ चुका है। अगर आप यूएस मार्केट पे रहते हैं तो आप इस गूगल क्रोम कास्ट को परचेज कर सकते हैं। वैसे मैं सजेस्ट करूंगा कि कुछ खास वाव फैक्टर नहीं है इस क्रोम कास्ट पे, आप प्रॉपर एक एंड्रॉयड टीवी लें या प्रॉपर स्ट्रीमिंग बॉक्स परचेस करें, इस टाइप का केवल क्राफ्ट करके आपको कोई मतलब सेंस नहीं मिलने वाला है, क्योंकि इसमें सबसे नेगेटिविटी पॉइंट ये है कि चार जीबी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग आज के डेट पे 2020 और अगर आप प्रोडक्ट ले रहे हैं तो एटलीस्ट आप अमीर हो, गरीब हो, कुछ भी हो, मिनिमम दो साल आप प्रोडक्ट को चलाने का थिंकिंग करके प्रोडक्ट को लेंगे। तो आज आप चार जीबी इंटरनल स्टोरेज का डिवाइस लेंगे, दो साल तक तो वो चार जीबी तो चलेगा नहीं, तो सोच समझ के लीजिए। रियलमी का 125 वॉट का फास्ट चार्जर स्पॉट हो चुका है। अब देखते हैं ये जो चार्जर है हमें किस फोन पे देखने को मिलता है। कंपनी ने ये टीज किया है कि तीन मिनट अगर आप चार्ज करेंगे तो 33 परसेंट की बैटरी चार्ज हो जाएगी उस बैटरी की जिसकी कैपेसिटी 4000 एमएएच की रहेगी। अब देखते हैं हम इसे फ्लेक्सिव लेवल तक ही देख पाते हैं कि क्या पता ये 125 वाट वाला चार्जर हमें मिड सेगमेंट पे भी देखने को मिल जाए। वीवो का V20 series का फोन कंफर्म हो चुका है इंडिया लॉन्च डेट के लिए और इंडिया का लॉन्च डेट है 12 अक्टूबर को। इस पे आपको वीवो का V20, V20 Pro, V20 SE तीन फोन मिल सकते हैं। दो फोन जो है Vivo V20, V20 Pro दोनों पे आपको गिम्बल मैकेनिज्म वाला कैमरा सेटअप मिलेगा। Vivo V20 SE जो है ये एक डिसेंट नॉर्मल हार्डवेयर वाला रहेगा। अब बात करते हैं कि 5G phone भी हो सकता है वीवो का V20 Pro, बाकी Vivo V20 SE तो 4G वाला ही वेरिएंट रहेगा। वन प्लस एट टी भी कंफर्म हो चुका है। इस पे आपको ऑक्सीजन OS का वर्जन 11 यानी कि एंड्रॉयड 11 के ऊपर ये आउट ऑफ द बॉक्स आपको मिल जाएगा। इस पे 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल सकता है आपको और टॉप वाला जो वेरिएंट है वो बारह जीबी रैम के साथ आ सकता है स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर के साथ 5G कनेक्टिविटी कैरी करके। लेनोवो का एक्सपेंड किया गया है सीरीज को, जो कि है थिंक बुक सीरीज और थिंक पैड वाला सीरीज। इन दोनों सीरीज पे आपको अलग-अलग वेरिएंट्स मिलते हैं, जैसे कि इंटेल प्रोसेसर के साथ भी, AMD प्रोसेसर के साथ भी। तो जो आप प्रोसेसर कंसीडर करते हैं वो आप ले सकते हैं। मेरा सजेशन रहेगा कि आप AMD प्रोसेसर्स पे जाएं और इस सीरीज के लैपटॉप की स्टार्टिंग प्राइस है forty thousand rupees. Samsung Galaxy S twenty one Ultra का बैटरी लीक सामने आ चुका है। इसका एग्जैक्ट बैटरी जो कैपेसिटी सामने आया है वो है चार हजार आठ सौ पचपन एम एच, बट जब इसे टीवी ऐड किया जाएगा तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी भी बोल, बोला जा सकता है। और इसमें 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग का भी लीक आया है कि 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिल सकता है। और बात करते हैं प्रोसेसर का, तो EXYNOS 2100 वाला प्रोसेसर का लीक आ चुका है हमारे पास।
रियलमी का Q2 नाम का एक फोन स्पॉट हुआ है। इसका एंटुटू बेंचमार्क स्कोर तो काफी अच्छा इंटरेस्टिंग है। नियर अबाउट पांच लाख बीस हजार के आसपास इसका एंटुटू स्कोर आया है, जो कि काफी हाई है। एक एज अ कंपेयर आप बोल सकते हैं फ्लैगशिप लेवल का है। अब देखते हैं कि ये किस हार्डवेयर कॉम्बिनेशन के साथ आता है। वैसे इसमें स्ट्रॉन्ग लीक के अकॉर्डिंग इसमें आपको डायमेंसिटी वाला सीरीज का 5G प्रोसेसर मिल सकता है, 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी मिल सकती है। गूगल मैप में फाइनली डार्क मोड आ चुका है, बट अभी भी ये एवरी यूजर्स के लिए अवेलेबल नहीं है। जी हाँ, जो गूगल का नया मैप वर्जन है 10.51.1, ये अगर आप यूज करेंगे एंड्रॉयड 11 प्लेटफॉर्म के ऊपर तभी आपको डार्क मोड का फीचर्स मिलेगा। अगर आप एंड्रॉयड 10 यूजर है या ओल्ड यूजर है और आपके पास यही वर्जन इंस्टॉल है 10.51.1, फिर भी आपको डार्क मोड नहीं मिलेगा, क्योंकि ये अभी फुल फ्लेज्डली रोल आउट नहीं किया गया है। ये एक प्रकार का प्री स्टेबल वर्जन है, तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए, आपको डार्क मोड मिल जाएगा। यूरोपियन गवर्नमेंट ने फाइनली अप्रूवल दे दिया है गूगल को कि वो फिटबिट को कंप्लीट टेक ओवर कर सकता है, तो काफी अच्छी बात है। काफी टाइम से गूगल ट्राई कर रहा था कि फिटबिट को वो परचेस कर ले और ये पूरी डील कंप्लीट हुई है 2.1 बिलियन डॉलर पे, और ये डील कंप्लीट हो सकती है, full final paper work complete होते तक ये दिसंबर एंड हो सकता है। गूगल का जी बोर्ड जो है इसे एंड्रॉइड टीवी प्लेटफॉर्म के लिए रीडिजाइन कर दिया गया है। अब रीडिजाइन के बाद आप देख सकते हैं ये कंप्लीट मोबाइल पैटर्न पे ये चेंज किया गया है, तो जो कि अच्छी बात है। अदरवाइज आपके पूरे टीवी के साइज का ये कीबोर्ड आता था जिसमें आपको एक एंड से दूसरे एंड तक है पूरा मूव करना पड़ता था, उससे तो आपको छुटकारा मिल ही जाएगा। रोको कंपनी का स्ट्रीम बॉक्स और अल्ट्रा बॉक्स, साथ में इनका ऑपरेटिंग सिस्टम को अपडेट किया गया है और नया वर्जन लॉन्च किया गया है। वैसे इस टाइप के ब्रांड्स के ये प्रोडक्ट लेना कुछ खास वाव फैक्टर नहीं है। अगर आप जस्ट टेक्सटिंग पर्पस के लिए लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, अदरवाइज मेरा सजेशन है इन्हें इग्नोर करें। फोल्डेबल विंडो वाला टेबलेट सामने आ चुका है लेनोवो की तरफ से, थिंकपैड के अंदर एक्स वन फोल्ड, जो कि काफी अच्छा एक लाइट वेट बनाया गया है टेबलेट। इसमें वैसे प्रोसेसर तो कोर आई फाइव लगा के दिया गया है, N V M E S S D भी लगा के दिया गया है, आठ जी बी तक की रैम आपको मिल जाती है और इसकी प्राइस अभी अनवील नहीं हुई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है इसी तरीके की वीडियोस तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबाइए, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कीजिए। मेरे वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल पे डेली विजिट कीजिए, यहाँ आपको रोज वीडियो मिलते हैं इसी तरीके के न्यूज़ से रिलेटेड, साथ ही साथ unboxing, sales, benefits, hi tech news etcetera. अब हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए thank you, have a nice.